नमस्कार दोस्तों, मैं सौरभ आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने YouTube channel perfect mobile solution पर। दोस्तों मेरे पास ये जो हैंडसेट है Nokia ब्रांड का है, आप देख सकते हैं बैक साइड में Nokia की ब्रांडिंग है और दोस्तों मॉडल नंबर है Nokia 6.1 Plus। ध्यान से सुनिए, मॉडल नंबर है Nokia 6.1 Plus। इस video में मैं आपको बताने वाला हूं Nokia 6.1 Plus का FRP bypass करने का तरीका, यानी कि Google account bypass करने का तरीका। दोस्तों अगर आप Nokia 6.1 Plus यूज कर रहे हैं और अगर आपकी डिवाइस Google account lock है यानी कि FRP lock है, तो आप मेरी इस video को ध्यान से देखिए। इस video को पूरा देखने के बाद आप घर बैठे-बैठे अपने Nokia 6.1 Plus का FRP यानी कि Google अकाउंट बहुत आसानी से bypass कर पाएंगे, ठीक है। अब यहाँ दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ ऊपर की तरफ आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे एक लॉकर बना हुआ है, ओके। तो इससे पूरी तरह कंफर्म हो जाता है कि हमारी डिवाइस FRP lock है, ठीक है। लेकिन फिर भी मैं इस video में आपको कंफर्म कर देने वाला हूं कि मेरे पास ये जो डिवाइस है Nokia 6.1, ये Google account lock है यानी कि FRP lock है, ठीक है। अब इसके लिए सिंपल हम यहाँ लेट्स गो पे क्लिक करेंगे, ओके, यहाँ से स्किप कर देंगे, ठीक है। और यहाँ दोस्तों सबसे पहले हमें अपने डिवाइस को किसी वाईफाई के थ्रू कनेक्ट करना होगा, क्योंकि डिवाइस में नेट का चलना जरूरी है। तो यहाँ जल्दी से मैं अपने डिवाइस को किसी वाईफाई के थ्रू कनेक्ट कर लेता हूँ। ओके, डिवाइस हमारी कनेक्ट हो गई। आप देख सकते हैं ऊपर की तरफ वाईफाई का सिंबल शो कर रहा है, ठीक है। यहाँ से हम कर देंगे डोंट कॉपी और कुछ सेकंड वेट करिए दोस्तों, आपको पूरी तरह कंफर्म हो जाएगा कि डिवाइस हमारी Google account lock है यानी कि FRP lock है। अब देख सकते हैं दोस्तों यहाँ बोल रहा है वेरीफाई योर अकाउंट, तो यहाँ पे आपको अपने डिवाइस का Google अकाउंट वेरीफाई करना होगा। अगर आपको आपके डिवाइस का Google अकाउंट यहाँ मालूम है तो आपकी डिवाइस बहुत आसानी से unlock हो जाएगी। लेकिन यहाँ दोस्तों हमें अपने डिवाइस का Google अकाउंट नहीं मालूम है, यानी कि हमारी डिवाइस Nokia 6.1 Plus पूरी तरह से Google account lock है। अभी भी दोस्तों आप अगर ध्यान से देखेंगे तो ऊपर की तरफ ये लॉकर बना हुआ है, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं दोस्तों, आप ध्यान से देखिए इस video को। इस video में मैं आपको Nokia 6.1 का FRP bypass करने का बहुत ही आसान, बहुत ही सटीक तरीका बताऊंगा, ओके। तो आपको करना क्या होगा दोस्तों, सबसे पहले तो आपको यहाँ से बिल्कुल बैक चले आना है, ठीक है। बैक का मतलब बिल्कुल आपको होम स्क्रीन पे चले आना है, ठीक है। और अब यहाँ से दोस्तों video बहुत ध्यान से देखिएगा और प्लीज़ दोस्तों video का कोई भी स्टेप आप स्किप नहीं करिएगा, ठीक है। तो आपको करना क्या है, सबसे पहले तो दोस्तों आपको ये जो डिवाइस का लैंग्वेज है इसे चेंज कर लेना है, ठीक है। डिवाइस का लैंग्वेज चेंज करके आपको हिंदी कर लेना है, तो आप इस पर क्लिक करें, ओके। यहाँ पे बिल्कुल ऊपर की तरफ ये देखिए हिंदी भारत आपको मिलेगा, तो आप इसे सेलेक्ट कर लें, ठीक है। अब ये देखिए डिवाइस का लैंग्वेज हिंदी हो गया, ठीक है। अब यहाँ स्टार्ट बटन पे क्लिक करें आप, ओके, यहाँ से स्किप करें।
ठीक है। और उसके बाद यहाँ से आप एक पॉइंट बैक आ जाएं, ठीक है। एक पॉइंट बैक आके आपको आ जाना है कनेक्ट टू वाईफाई नेटवर्क वाले ऑप्शन पे, यानी कि जहां आपने डिवाइस का वाईफाई कनेक्ट किया था उस ऑप्शन पे आपको चले आना है, ठीक है। अब यहाँ दोस्तों देखिए, यहाँ लिखा है सभी वाईफाई नेटवर्क देखें, आप इस पे क्लिक करें, ओके। अब उसके बाद यहाँ देखिए नया नेटवर्क जोड़े है, तो आप इस पे क्लिक करें। तो यहाँ दोस्तों आप देखेंगे आपके डिवाइस का जो है कि, अ, कीबोर्ड पूरी तरह से ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ दोस्तों, अ, ये देखिए, यहाँ पे जो लैंग्वेज का यहाँ पे एक मेन्यू आता है वो मेन्यू शो नहीं कर रहा है और हमारे डिवाइस की लैंग्वेज अभी भी यहाँ पे, चूंकि लैंग्वेज हमने हिंदी चेंज किया लेकिन अभी भी यहाँ पे इंग्लिश है, ठीक है। तो आप ऐसा करिए कि डिवाइस को पहले एक बार यहाँ से रिस्टार्ट कर दीजिए। ऐसा इसलिए दोस्तों क्योंकि आप देख सकते हैं लैंग्वेज हमारी हिंदी है लेकिन कीबोर्ड जो ओपन हो रहा है वो हिंदी में ओपन नहीं हो रहा है, ठीक है। तो आप डिवाइस को इस कंडीशन में एक बार रिबूट कर दीजिए। डिवाइस को मैंने रिबूट किया और अब आप वेट करिए पूरी तरह से इसे चालू होने के लिए। सबसे पहले तो दोस्तों आपको सेम करना है, डिवाइस का लैंग्वेज पहले आपको हिंदी कर लेना है। हिंदी पे क्लिक करने के बाद आप नेक्स्ट करेंगे। अगर आपको वहाँ पे लैंग्वेज चेंज करने का ऑप्शन मिल जाता है तो अच्छी बात है, अगर नहीं मिलता है तो आप डिवाइस को, अ, सिंपली रिबूट कर दें, ठीक है। तो चूंकि लैंग्वेज का ऑप्शन नहीं मिल रहा था इसलिए डिवाइस को मैंने रिबूट किया। और ये देखिए दोस्तों, डिवाइस हमारी रिबूट होने के बाद पूरी तरह से एक्टिव हो चुकी है, ठीक है। तो अब यहाँ देखिए दोस्तों, डिवाइस का जो लैंग्वेज है वो बाय डिफ़ॉल्ट हो गया, फिर से डिफ़ॉल्ट हो गया। तो आपको इसे पहले, अ, चेंज कर लेना है। यहाँ से आप हिंदी भारत सेलेक्ट कर लें, ठीक है। हो गया, लैंग्वेज हिंदी चेंज हो गई। अब यहाँ स्टार्ट पे आप क्लिक करें।
अब यहाँ से स्किप कर दें।
अब उसके बाद यहाँ से आप एक पॉइंट बैक चले जाएं, ठीक है। तो यहाँ से आप बैक जाएं। जैसे ही आप बैक आएंगे दोस्तों, तो बैक आने के बाद आप चले आएंगे कनेक्ट टू वाईफाई नेटवर्क वाले ऑप्शन पे, बिल्कुल सेम जैसा हमने पहले किया था, ठीक है। अब उसके बाद सेम आप यहाँ देखिए सभी वाईफाई नेटवर्क आपको दिख रहा है, आप इस पर क्लिक करें, ओके। यहाँ लिखा है नया नेटवर्क जोड़ें, आप इस पर क्लिक करें, ठीक है। और फाइनली दोस्तों अब ये देखिए यहाँ पे ये मेन्यू शो नहीं कर रहा था, ठीक है। ये मेन्यू यानी कि लैंग्वेज चेंज करने का ये जो मेन्यू है ये शो नहीं कर रहा था, ठीक है। अब ये देखिए सक्सेसफुली यहाँ पे शो करने लगा, ओके। अब आपको करना क्या है दोस्तों, ये जो आइकन है इस आइकन को आपको टच एंड होल्ड करना है। तो आप अपनी एक फिंगर ले जाएं, कुछ देर तक इस पे रखें और उसके बाद आप अपनी फिंगर यहाँ से हटा लें, ठीक है। तो आप देखेंगे दोस्तों कुछ इस टाइप का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा, ओके। अब यहाँ देखिए दोस्तों नीचे की तरफ लिखा है भाषा सेटिंग, आपको भाषा सेटिंग पे क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ देखिए नीचे की तरफ कीबोर्ड जोड़े का ऑप्शन आपको मिलेगा, तो आप इस पर क्लिक कर दें, ठीक है। तो यहाँ दोस्तों आप देखेंगे बहुत सारी लैंग्वेज आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है, बहुत सारी लैंग्वेज, ये देखिए, ठीक है। लेकिन यहाँ दोस्तों आप थोड़ा सा नीचे आएंगे तो आपको कुछ चेंजिंग दिखाई देगा, मैं आपको दिखाता हूँ।
यहाँ देखिए दोस्तों, कुछ ऐसी लैंग्वेज है जिसके सामने एरो है। ये देखिए अंग्रेजी है, इसके सामने एरो है। यहाँ देखिए ये लैंग्वेज है, इसके सामने एरो है। और भी बहुत सारी ऐसी लैंग्वेज होंगी जिनके सामने आपको ये देखिए एरो देखने को मिल रहा है, ठीक है। आपको सिंपल करना क्या है दोस्तों, किसी भी लैंग्वेज के सामने जिसके सामने एरो है उस एरो पे आपको क्लिक कर देना है। तो ये जो एरो है मैं इस पर क्लिक करूंगा, ठीक है। उसके बाद ये देखिए बहुत सारी अंग्रेजी अंग्रेजी लैंग्वेज आपको मिल रही है, ठीक है। ऊपर की तरफ ध्यान से देखिए कोने में थ्री डॉट बना हुआ है, आप इस पर क्लिक करें। उसके बाद यहाँ लिखा है सहायता और फीडबैक, आप इस पर क्लिक कर दें। कुछ सेकंड वेट करें यहाँ पे, तो कुछ इस टाइप का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। अब आपको करना क्या है दोस्तों, यहाँ लिखा है अपनी समस्या बताएं, आप इस पर क्लिक करें, ठीक है। और यहाँ पे आपको टाइप करना है यूज मोर्स कोड, ठीक है। तो ये जो लैंग्वेज है अभी हिंदी है, आपको इसे इंग्लिश करना होगा। तो ये जो आइकन है इस आइकन पे आप एक बार क्लिक करें और ये लैंग्वेज आप देख सकते हैं इंग्लिश हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे आप टाइप कर दें यूज, ठीक है, M O R, sorry, use space M O, ये देखिए यूज मैंने टाइप किया, यहाँ पे यूज मोर्स कोड आ गया, ठीक है। तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ दोस्तों कुछ सेकंड वेट करने के बाद आपके सामने एक यूट्यूब की वीडियो होगी, आपको सिंपली इस वीडियो को प्ले कर देना है। तो आप इस पर क्लिक करें, जैसे ही वीडियो प्ले होगी आपको वीडियो का टाइटल ऊपर की तरफ शो करेगा, आपको सिंपली इस टाइटल पे क्लिक कर देना है। और यहाँ दोस्तों आप देखेंगे आपके डिवाइस में यूट्यूब का एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब आप इस वीडियो को ऐसे पकड़ के बिल्कुल नीचे कर दें, ठीक है। अब ऊपर की तरफ देखिए ये जो सर्च के बगल में ये जो आइकन है इसे अकाउंट बोलते हैं, तो आपको सिंपल अकाउंट पे क्लिक करना है। अब बिल्कुल नीचे आ जाइए, यहाँ लिखा है सेवा की शर्तें यानी कि टर्म एंड कंडीशन, आपको इस पे क्लिक करना है, ठीक है। और यहाँ दोस्तों फाइनली आपके डिवाइस में क्रोम ब्राउजर पूरी तरह से ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से आप इसे सेटअप कर लें, नेक्स्ट नेक्स्ट ओके, ठीक है। ये हमारा ब्राउजर पूरी तरह से ओपन हो चुका है। अब ऊपर का जो एरिया है दोस्तों इसे बोलते हैं एड्रेस बॉक्स, तो आप एड्रेस बॉक्स पे क्लिक करें और यहाँ पे आपको टाइप करना है गूगल डॉट कॉम, ठीक है। गूगल का पेज हमें ओपन करना है, इसलिए हमें टाइप करना होगा गूगल डॉट कॉम। ये रहा गूगल डॉट कॉम, आप एंटर कर लें। तो यहाँ दोस्तों आप देखेंगे कि गूगल का पेज फाइनली ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब ये जो सर्च बॉक्स है इसे सर्च बॉक्स बोलते हैं, आप इस पर क्लिक करें और यहाँ पे आप टाइप कर दें V N R O M, V N ROM. अब इसे आप यहाँ से सर्च कर लें। बिल्कुल पहली वेबसाइट दोस्तों, सर्च करने के बाद ये सर्च रिजल्ट आपके सामने आ जाएगा। बिल्कुल पहली website V N ROM dot net, आपको इस पर क्लिक करना है। कुछ सेकंड वेट करेंगे तो V N ROM dot net की जो वेबसाइट है वो पूरी तरह से ओपन हो जाएगी। ये देखिए V N ROM dot net की वेबसाइट पूरी तरह से ओपन हो चुकी है, ठीक है। यहाँ से आप अलाउ कर दें, ओके। अब यहाँ दोस्तों कुछ एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करने हैं। तो सबसे पहला जो एप्लीकेशन है दोस्तों तो वो है एंड्रॉयड एट नाइन टेन, ठीक है, ये वाला एप्लीकेशन। तो इसे डाउनलोड करने के लिए सिंपल आप इस पर क्लिक करें ठीक है, यहाँ से डाउनलोड करें और ये एप्लीकेशन सक्सेसफुली आपका डाउनलोड होने लगेगा। ठीक है, उसके बाद जो सेकेंड एप्लीकेशन है दोस्तों वो है FRP bypass, ये वाला एप्लीकेशन। ठीक है, तो सिंपल है, आप इस पर क्लिक करें और ये भी एप्लीकेशन आपका सक्सेसफुली डाउनलोड होने लगेगा। ठीक है, अगर आपको देखना हो कि आपका एप्लीकेशन डाउनलोड होके जा कहाँ रहा है तो ऊपर की तरफ ये थ्री डॉट आपको मिल रहा है, आप इस पर क्लिक करें और उसके बाद ये देखिए डाउनलोड दिखा है, आप डाउनलोड पे क्लिक करें तो आप देखेंगे दोस्तों कि जो एप्लीकेशन आपने क्लिक किया था वो एप्लीकेशन सक्सेसफुली डाउनलोड हो रहा है। ठीक है, बाई मिस्टेक ये दो बार हो रहा है तो एक हम कैंसिल कर देंगे। अब यहाँ दोस्तों आपको एक प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। यहाँ मैक्सिमम होता है ये दोस्तों कि कुछ इस टाइप से शो करता है 1.7 MB, 1.7 MB, यानी कि हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड हो चुका है लेकिन ये डाउनलोड हो नहीं रहा है। आप देखिए इसे रोक लेते हैं हम, यहाँ पे हमने रोक लिया, फिर से स्टार्ट करते हैं। ठीक है, लेकिन ये देखिए बिल्कुल ऐसे स्टक है, ये एप्लीकेशन हमारा डाउनलोड हो नहीं रहा। हमारे बहुत सारे व्यूअर्स हैं जो कमेंट करते हैं और पूछते हैं कि एप्लीकेशन हमारा डाउनलोड नहीं हो रहा है, तो इसका भी सोल्यूशन मैं आपको इस वीडियो में बता देता हूं। आपको बैक जाना है और सिंपल जिस पेज से इस एप्लीकेशन को आपने डाउनलोड किया है उस पेज को आपको एक बार रिफ्रेश कर लेना है। तो रिफ्रेश करने के लिए कुछ इस तरह ऐसे आप नीचे ले जाएं, छोड़ दें। ठीक है, यहाँ से आप ओके कर दें, ओके कर दें, ओके कर दें। ठीक है, आपको सिर्फ ओके कर देना है। तो अब जो आपका एप्लीकेशन रुका हुआ था दोस्तों वो सक्सेसफुली डाउनलोड हो चुका होगा। ठीक है, आप फिर से थ्री डॉट पे क्लिक करें, उसके बाद डाउनलोड पे क्लिक करें तो ये देखिए जो एप्लीकेशन रुका था सक्सेसफुली ये डाउनलोड हो चुका है। ठीक है, अब यहाँ से आप बैक जाएं, फिर से आपको गूगल का पेज ओपन करना है। ठीक है, तो आप यहाँ एड्रेस बॉक्स पे क्लिक करें, यहाँ गूगल डॉट कॉम, ठीक है, गूगल डॉट कॉम और ये रहा गूगल। आपको फिर से गूगल का पेज ओपन कर लेना है। ठीक है, अब जो थर्ड एप्लीकेशन है दोस्तों वो है N Launcher. तो आपको ये सर्च बॉक्स पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको टाइप करना है N space L A U N C H E R, N launcher. अब यहाँ से आप सर्च कर लें। ठीक है, ये सर्च रिजल्ट आपके सामने आ गया। थोड़ा सा नीचे आने के बाद ये देखिए जो पहली वेबसाइट है, यहाँ एक ग्रीन कलर का लोगो बना हुआ है, आपको इस पर क्लिक करना है। ठीक है, ये N Launcher ओपन हो गया। आप थोड़ा सा नीचे आए, ग्रीन कलर का आपको मिलेगा डाउनलोड एपीके, आप इस पर क्लिक करें। ठीक है, उसके बाद थोड़ा सा ऊपर जाएं और यहाँ देखिए क्लिक here लिखा है, आप इस पर क्लिक कर दें तो आपका N Launcher सक्सेसफुली डाउनलोड होने लगेगा। ठीक है, आपको सिंपल यहाँ थ्री डॉट पे क्लिक करना है, उसके बाद डाउनलोड पे, तो आप देखेंगे दोस्तों ये N Launcher का एप्लीकेशन सक्सेसफुली यहाँ डाउनलोड हो रहा है। लेकिन यहाँ भी दोस्तों सेम प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है, हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड शो कर रहा है लेकिन अभी देखिए ये हो नहीं रहा है। ठीक है, ये देखिए ये एप्लीकेशन हो नहीं रहा। तो मैंने आपको इसका सोल्यूशन बताया, आपको सिंपल इस पेज को रिफ्रेश कर देना है, यहाँ से ओके कर देना है, तो आपका रुका हुआ एप्लीकेशन डाउनलोड हो जाएगा। ठीक है, आप फिर से थ्री डॉट पे क्लिक करें, डाउनलोड पे क्लिक करें और ये देखिए जो N Launcher रुका हुआ था वो सक्सेसफुली डाउनलोड हो गया। ठीक है, और सबसे पहले अब आपको करना क्या है दोस्तों, सबसे पहले ये जो लास्ट वाला एप्लीकेशन आपने डाउनलोड किया है N Launcher, सबसे पहले आपको इसे इंस्टॉल करना है। तो आप इस पर क्लिक करें उसके बाद यहाँ सेटिंग, सेटिंग पे क्लिक करें, यहाँ से परमिशन ऑफ है, आप इसे ऑन कर दें, बैक जाएं और इसे इंस्टॉल कर लें। तो सबसे पहले दोस्तों आपको N Launcher को इंस्टॉल कर लेना है। इन तीनों एप्लीकेशन का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा, वहां से बहुत आसानी से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, ये N Launcher install हो गया, मैं इसे यहाँ से ओपन कर लूंगा। ठीक है, ओपन होने के बाद आप यहाँ देखिए दोस्तों, आपको यहाँ गॉट it पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ दोस्तों आप कंफ्यूज ना होइएगा, अभी आपकी डिवाइस का FRP bypass नहीं हुआ, ये सिर्फ और सिर्फ आपके डिवाइस का होम स्क्रीन ओपन हुआ है। आप ऊपर की तरफ देख सकते हैं, देखिए ये लोगो अभी भी लॉकर शो कर रहा है, यानी कि हमारी डिवाइस अभी unlock नहीं हुई है। ठीक है, तो आप कंफ्यूज बिल्कुल ना होइएगा। और अब हमें करना क्या होगा दोस्तों, सबसे पहले तो ये जो लैंग्वेज है दोस्तों, ये हिंदी लैंग्वेज है, तो आपको सबसे पहले लैंग्वेज को चेंज कर लेना है, इसे इंग्लिश कर लेना है। तो इसके लिए आप ये डिवाइस की सेटिंग है, तो आप सेटिंग में जाएं, ठीक है, और बिल्कुल नीचे आ जाएं तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा सिस्टम, ये रहा सिस्टम, तो आप इस पर क्लिक करें। ठीक है, यहाँ सिस्टम में आपको एक ऑप्शन मिलेगा भाषा एंड इनपुट, आप इस पर क्लिक करें। ठीक है, और उसके बाद ये भाषा है, आप भाषा पे क्लिक करें। यहाँ पे आपको हिंदी दिख रहा है, यहाँ पे आपको अंग्रेजी को ऐड करना है। तो भाषा को ऐड करने के लिए आप यहाँ भाषा जोड़े पे क्लिक करें, यहाँ पे आपको अंग्रेजी मिलेगा, ये रहा अंग्रेजी इंडिया, तो आप इस पे क्लिक कर दें। अब यहाँ दोस्तों ये देखिए अंग्रेजी ऐड हो गया। ठीक है, अब आपको हिंदी को रिमूव कर देना है, तो इसे रिमूव करने के लिए सिंपल ये जो थ्री डॉट है आप इस पर क्लिक करें, यहाँ से निकालने पे क्लिक करें और ये से चेक कर दें और यहाँ से इसे डिलीट और डिलीट, तो यहाँ से आपका हिंदी लैंग्वेज हट जाएगा, बचेगा सिर्फ इंग्लिश, यानी कि आपके डिवाइस का डिफ़ॉल्ट लैंग्वेज इंग्लिश हो चुका है। ठीक है, बैक आए आप और ये देखिए लैंग्वेज हमारी चेंज हो गई, टोटली लैंग्वेज हमारी इंग्लिश हो गई। ठीक है, ये देख सकते हैं। ओके, तो आपको सबसे पहले डिवाइस का लैंग्वेज चेंज कर लेना है। ठीक है, अब यहाँ दोस्तों आप फिर से ये मेन्यू पे क्लिक करें और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा फाइल्स का। ठीक है, ये देखिए फाइल्स, फाइल मैनेजर इसको बोलते हैं, फाइल्स, आप इस पर क्लिक करें। ओके, यहाँ से आप कंटिन्यू पे क्लिक कर दें और उसके बाद आपको सिंपल क्लिक करना है ऐप्स में, ये देखिए ऐप्स लिखा हुआ है, तो आप इस पर क्लिक करें। ठीक है, अब उसके बाद यहाँ देखिए लिखा है ऐप इंस्टॉल फाइल, आप इस पे क्लिक करें। ठीक है, तो यहाँ जो ऐप आपने डाउनलोड किया था वो सारे ऐप्स की लिस्ट यहाँ पे आ जाएगी। ठीक है, अब आपको करना क्या है दोस्तों, ये जो एप्लीकेशन है एंड्रॉयड 8 9 10, आपको इसे इंस्टॉल करना है। तो आप इस पर क्लिक करें, सेटिंग पे क्लिक करें, यहाँ से परमिशन ऑफ है, आप इसे ऑन करें, बैक जाएं और इसे इंस्टॉल कर लें। ठीक है, तो आपको सेकेंड जो एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है वो है गूगल अकाउंट मैनेजर। ये इंस्टॉल हो गया, आप इसे यहाँ से डन कर दें। अब उसके बाद थर्ड जो एप्लीकेशन है वो है FRP bypass, तो आप इसे इंस्टॉल करें। यहाँ पे इंस्टॉल पे क्लिक करें तो ये FRP bypass हमारा इंस्टॉल हो रहा है। ठीक है, इंस्टॉल हो गया, उसके बाद आपको इसे ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद कुछ इस टाइप का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। ओके, अब ऊपर की तरफ देखिए थ्री डॉट है, तो आप इस पर क्लिक करें। उसके बाद ये देखिए ब्राउज साइन इन, तो आप इस पर क्लिक करें और यहाँ से आप ओके कर दें।
अब यहाँ दोस्तों ये देखिए साइन इन, तो कुछ सेकंड वेट करने के बाद ये देखिए गूगल साइन इन कुछ इस टाइप का इंटरफेस आएगा। अब यहाँ दोस्तों आपके पास होना चाहिए कोई वर्किंग Google अकाउंट यानी कि जीमेल आईडी। तो मैं अपना Google अकाउंट यहाँ पे ईमेल और फोन में ऐड करूंगा। ओके, मैंने अपनी जीमेल आईडी यहाँ पे ऐड कर दी। अब यहाँ से मैं नेक्स्ट करूंगा। अब उसके बाद ये मुझसे जीमेल आईडी का पासवर्ड मांगेगा, इंटर योर पासवर्ड। तो हमें अपना पासवर्ड यहाँ पे एंटर करना होगा। ओके, मैंने अपना पासवर्ड यहाँ पे एंटर कर दिया। अब मैं यहाँ से नेक्स्ट कर दूंगा। और अब क्या होगा दोस्तों, ये जो जीमेल आईडी हमने इस डिवाइस में ऐड की है सक्सेसफुली इसमें साइन इन होके इस डिवाइस में ऐड हो जाएगी, ठीक है। अब यहाँ से बैक चलिए, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ से आपको बिल्कुल बैक चले आना है, बिल्कुल मेन मेन्यू पे, ठीक है। अब ये आईडी इसमें ऐड हो चुकी है जो आईडी हमने साइन इन किया हुआ है। मैं आपको दिखा देता हूँ। इसके लिए आप मेन्यू पे क्लिक करें, ये सेटिंग है, आप सेटिंग पे क्लिक करें और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा अकाउंट्स का, ये रहा अकाउंट्स, तो आप इस पे क्लिक करें और ये देखिए ये जीमेल आईडी सक्सेसफुली इस डिवाइस में ऐड हो चुकी है, ठीक है। अब आपको यहाँ से बैक जाना है, बैक आके आपको आना है डिवाइस की मेन सेटिंग में। ओके, अब सेटिंग में आने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऐप्स एंड नोटिफिकेशन, तो आप इस पर क्लिक करें, ठीक है। यहाँ ये देखिए सी ऑल थर्टी ऐप्स, आपको इस पर क्लिक करना है, ठीक है। और अब आपको करना क्या है दोस्तों, यहाँ पे गूगल अकाउंट मैनेजर जो आपने इंस्टॉल किया हुआ था उसे अनइंस्टॉल कर देना है। तो यहाँ आप नीचे आइए, ये देखिए गूगल अकाउंट मैनेजर है, तो आपको इसे अनइंस्टॉल करना है। तो आप इस पर क्लिक करें और यहाँ से आप अनइंस्टॉल पे क्लिक कर दें और ओके, ठीक है। तो सबसे पहले आपको गूगल अकाउंट मैनेजर को अनइंस्टॉल करना है, ठीक है। उसके बाद जो सेकंड एप्लीकेशन आपको अनइंस्टॉल करना है वो है FRP bypass. तो ये रहा FRP bypass, आपको इसे अनइंस्टॉल करना है। तो आप इस पर क्लिक करें और सिंपल यहाँ से अनइंस्टॉल पे और ओके कर दें, ठीक है। दो एप्लीकेशन आपने अनइंस्टॉल कर दिया। थर्ड एप्लीकेशन जो है दोस्तों वो है N Launcher, ये वाला एप्लीकेशन। तो अब आपको इसे भी अनइंस्टॉल कर देना है। तो आप इस पर क्लिक करें, अनइंस्टॉल, ओके, ठीक है। तीनों एप्लीकेशन जो आपने डाउनलोड किए और इंस्टॉल किए उन सारे एप्लीकेशन को आपको अनइंस्टॉल कर देना है, ठीक है। और अब आपको करना क्या है दोस्तों, यहाँ से बिल्कुल बैक चले जाना है, बिल्कुल होम स्क्रीन पे। तो आप बिल्कुल बैक चले आए, बिल्कुल आपको जो है कि होम स्क्रीन पे चले आना है, बिल्कुल बैक। ओके, हम चले आए बिल्कुल बैक। और अब आप सिंपल एंड्रॉयड सेटअप करें। अभी भी देखिए दोस्तों यहाँ पे ये जो लॉकर बना हुआ है, ठीक है, अभी भी लॉकर बना हुआ है, अभी हमारे डिवाइस का FRP bypass नहीं हुआ है। ओके, अब आपको सेटअप करना है तो आप सिंपल लेट्स गो पे क्लिक करें, यहाँ से आप स्किप कर दें और अब यहाँ कुछ सेकंड वेट करें, ठीक है। और उसके बाद यहाँ डोंट कॉपी पे क्लिक कर दें। और अभी आप देखेंगे दोस्तों जो जीमेल आईडी हमने डाली थी, ये देखिए सक्सेसफुली अकाउंट एडेड, यानी कि जो जीमेल आईडी हमने डाली थी इस डिवाइस में सक्सेसफुली ऐड हो चुकी है। ये देखिए अकाउंट एडेड और ये जीमेल आईडी हमने डाली थी, ठीक है। अब यहाँ से आप नेक्स्ट कर दें और कुछ सेकंड यहाँ पे वेट करेंगे आप। ओके, उसके बाद आपको मोर पे क्लिक करना है, मोर एक्सेप्ट।
ओके, यहाँ से आप नेक्स्ट पे क्लिक करें, यहाँ से आप स्किप कर दें, यहाँ से नो थैंक्स कर दें, ठीक है। और ये देखिए you are nearly ready to go, आपको लेट्स गो पे क्लिक कर देना है। और फाइनली दोस्तों ये देखिए, जैसे ये एंड्रॉयड सेटअप मैंने पूरी तरह से कंप्लीट किया, हमारे डिवाइस का एफआरपी पूरी तरह से bypass हो चुका है, ठीक है। अब यहाँ दोस्तों आप देख सकते हैं ऊपर की तरफ किसी भी टाइप का लॉकर शो नहीं कर रहा है, यानी कि हमारे डिवाइस का एफआरपी पूरी तरह से bypass हो चुका है, ठीक है। अब एक चीज यहाँ आप ध्यान दें, जब आपके डिवाइस का एफआरपी पूरी तरह से bypass हो जाए तो दोस्तों डिवाइस को मैनुअल रीसेट करना बिल्कुल ना भूलें, ठीक है। ऐसा इसलिए दोस्तों क्योंकि आपने इस डिवाइस का frpbypass करने के लिए इसकी सेटिंग से बहुत ज़्यादा चेंजिंग की है, बहुत ज़्यादा छेड़खानी हुई है, ठीक है। तो आप डिवाइस को मैनुअल रीसेट जरूर कर लें, ठीक है। इसके लिए आपको जाना होगा डिवाइस की मेन सेटिंग में, ठीक है। बिल्कुल लास्ट में आएंगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा सिस्टम का, तो आप सिस्टम पे क्लिक करें, ओके। अब उसके बाद यहाँ आपको एक ऑप्शन मिलेगा एडवांस, तो आपको एडवांस पे क्लिक करना है, ओके। अब उसके बाद यहाँ देखिए आपको एक ऑप्शन मिलेगा रीसेट ऑप्शन, तो आप इस पर क्लिक करें। उसके बाद erase all data factory reset, आपको इस पर क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ देखिए फाइनली आपको रीसेट फ़ोन का ऑप्शन मिल रहा है, आप इस पर क्लिक कर दें और एक बार फिर से आपको रीसेट फ़ोन पे क्लिक करना है। यानी कि दोस्तों पूरा कहने का मतलब यह है कि आपके डिवाइस का जब frpbypass हो जाए तो आप डिवाइस को मैनुअल रीसेट जरूर कर लें। मुझे उम्मीद है दोस्तों कि मेरी इस वीडियो को देखने के बाद आप बहुत आसानी से घर बैठे-बैठे अपने Nokia 6.1 Plus का frplock यानी कि Google account lock bypass कर पाएंगे। तो अगर दोस्तों मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है, हेल्पफुल लगती है, तो दोस्तों प्लीज मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करें। तो दोस्तों वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much.